अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Zayka India. आज हम बनाएंगे ब्रेड रोल्स। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी हमारी तरह क्रिस्पी करारे ऐसे ही ब्रेड रोल पसंद हैं तो आप इस मेथड से इन्हें ज़रूर बनाकर देखिएगा। किचन में मौजूद सामान से आसानी से आप अपने किचन में इन्हें बना सकते हैं। और अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो आइए देख लेते हैं हमने इन्हें किस तरह से बनाया है। ये हमने पाँच उबले हुए आलू लिए हैं, वज़न में ये 500 ग्राम है। एक मुट्ठी हरा धनिया है, एक मीडियम साइज़ की प्याज है, दो इंच का अदरक का टुकड़ा और तीन हरी मिर्च। अब हम इन सब चीज़ों को फाइन चॉप कर लेंगे और अब आलूओं को एक बड़े बाउल में डालकर मैशर की मदद से मैश कर लेंगे। आप हाथ से भी इन्हें मैश कर सकते हैं। और जब ये आलू अच्छे से बारीक होकर मैश हो जाएंगे तब हम इनमें डाल देंगे कटी हुई प्याज, कटा हुआ अदरक, कटी हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इनके अलावा हम डालेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ी सी कम कुटी हुई मिर्च या चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर डालेंगे, एक चम्मच सेंधा या काला नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। एक चम्मच अमचूर पाउडर और आधा चम्मच ये हाथ से मसल कर अजवाइन डाल देंगे। अजवाइन पेट के लिए अच्छी होती है, ये किसी भी हैवी यानी तले हुए खाने को डाइजेस्ट करने में मदद करती है और टेस्ट को भी बढ़ाती है। अब सभी मसालों को आलूओं में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब ये आलू और मसाले आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तब हम इन्हें एक साइड में रख देंगे। और अब हमें चाहिए ब्रेड स्लाइसेस। ये हमने वाइट ब्रेड ली है, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम इनके ये किनारे चाकू की मदद से अलग कर लेंगे। आप अगर किनारे अलग नहीं करना चाहें तो बिना किनारे अलग किए भी ब्रेड रोल्स बना सकते हैं। अब ये किनारे अलग हो गए हैं। अब एक बर्तन में ले लेंगे पानी और अब ब्रेड का एक स्लाइस लेकर बहुत हल्के से डिप करेंगे और हथेलियों से इस तरह से दबा दबा कर ब्रेड का सारा पानी निकाल देंगे। सारा पानी निकालना बहुत ज़रूरी है। जितने अच्छे से हम इनका पानी निकालेंगे उतने ही अच्छे क्रिस्पी हमारे ब्रेड रोल्स बनेंगे। बस हमें ब्रेड को हल्का सा गीला ही करना होता है। अब इनके बीच में रखेंगे आलू का मिक्सचर और ये देखिए इस तरह से साइडों से ब्रेड स्लाइस को आलू के ऊपर कवर कर देंगे और इसे शेप दे देंगे लंबाई में। ब्रेड गीली है इसलिए इजीली चिपक जाती है।
अच्छे से हाथ से प्लेन करते हुए हमने ब्रेड, इसे ब्रेड रोल्स की बढ़िया सी शेप दे दी है। ये देखिए, अब इसे प्लेट में रखेंगे। बस इसी तरह से ब्रेड का दूसरा स्लाइस लेंगे। हमने इसके किनारे नहीं हटाए हैं। इसे भी इसी तरह से पानी में गीला करके एक्स्ट्रा पानी दबा दबा कर निकाल देंगे। और अब इसके बीच में रखेंगे आलू का मिक्सचर और इसे भी इसी तरह से लंबाई में शेप दे देंगे। बस किनारों की वजह से शेप देने में थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि किनारे हार्ड होते हैं। हाथ से अच्छे से प्लेन करते हुए ये देखिए, ये ब्रेड रोल भी बनकर रेडी है। बस इसी तरह से हम सभी रोल बनाकर रेडी कर लेते हैं। बस आपको इस बात का ख्याल रखना है कि पीसेस का पानी बहुत अच्छी तरह से निकालना है और शेप अच्छे से प्लेन करके देनी है। तो ये देखिए, हमने सभी ब्रेड रोल्स बना लिए हैं। अब इन्हें 20 मिनट के लिए सूखने देंगे, इन्हें अच्छे से सेट होने देंगे ताकि हमारे ब्रेड रोल्स बहुत बढ़िया से क्रिस्पी होकर फ्राई हो सकें। इस स्टेप को आपको ज़रूर फॉलो करना है। अब 20 मिनट के बाद इन्हें डीप फ्राई करने के लिए हमने तेल को हाई हीट पर गर्म करके फ्लेम को मीडियम कर लिया है। अब मीडियम हीट पर इन ब्रेड रोल्स को तेल में एक एक करके डालेंगे और जितने ब्रेड रोल्स कढ़ाई में आ जाएं उतने ही एक बार में डालें, ज़्यादा नहीं, वरना ये आपस में चिपक जाएंगे। और मीडियम हीट पर ही इन्हें फ्राई करना है, तेज़ हीट पर नहीं। अगर तेज़ आंच होगी तो ये बाहर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे, और कम हीट होगी तो ये रोल तेल पी लेंगे और अच्छे से क्रिस्पी होकर फ्राई नहीं हो पाएंगे। और बहुत हल्के हाथों से हिलाएंगे और तब तक इन्हें फ्राई करेंगे जब तक ये इस तरह से गोल्डन कलर के नहीं हो जाते। ये देखिए कितना बढ़िया गोल्डन ब्राउन कलर आया है इन पर और ये बहुत अच्छे से क्रिस्पी होकर फ्राई हुए हैं। अब इन्हें हम तेल से निकालकर एक मिनट के लिए स्ट्रेनर पर रख देंगे ताकि एक्स्ट्रा तेल निकल जाए और एकदम ऑयल फ्री रहें। अब इन सभी ब्रेड रोल्स को हम प्लेट में रख लेंगे। अब एक पीस आपको काट कर दिखाते हैं। ब्रेड की ये बाहर की लेयर बहुत ही बढ़िया से क्रिस्पी होकर फ्राई हुई है। तो देखा फ्रेंड्स आपने कितना आसान है इन्हें बनाना। मज़ेदार ब्रेड रोल्स खाने के लिए रेडी हो चुके हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल को वन टाइम सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।